Hey everyone, welcome back to my channel Biopost. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिगार्डिंग Driesch Experiment. अब ड्रीश जो थे उन्होंने पहली बार बताया था कि कंडीशनल स्पेसिफिकेशन करके भी एक स्पेसिफिकेशन होता है। तो हम आज के वीडियो में वही देखेंगे कि ड्रीश ने कौन सा एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था, कैसे परफॉर्म किया था और उस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के बाद उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाले थे और उन्होंने बताया था कि कंडीशनल स्पेसिफिकेशन करके भी एक स्पेसिफिकेशन होता है। So let's get started with our experiment जो ड्रीश ने परफॉर्म किया था। तो बेसिकली उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक सी अर्चिन का एम्ब्रियो लिया था। अब जो सी अर्चिन का एम्ब्रियो था वो कैसे था, फोर सेल एम्ब्रियो था, फोर सेल एम्ब्रियो था। तो उन्होंने क्या किया कि आ, उन्होंने जो एम्ब्रियो था, फोर सेल एम्ब्रियो, उसका जो फर्टिलाइजेशन एनवलप था, आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे फर्टिलाइजेशन एनवलप, ये फर्टिलाइजेशन एनवलप उन्होंने रिमूव कर दिया। अब जो उन्होंने चार, चार ब्लास्टोमियर मिले, चार अलग-अलग ब्लास्टोमियर मिले, उन्होंने क्या किया, इन चारों सेल्स को या फिर आप कह सकते हो इन चारों ब्लास्टोमियर को उन्होंने सेपरेट कर दिया। इन चारों ब्लास्टोमियर को कैसे कर दिया, सेपरेट कर दिया और एक एक सेल का डेवलपमेंट देखा, एक एक सेल का डेवलपमेंट देखा। जब उन्होंने इन चारों सेल का डेवलपमेंट देखा तब उन्होंने देखा कि उन चारों सेल ने अलग-अलग लार्वा फॉर्म किए। जैसे कि ये एक सेल थी, उस सेल ने एक लार्वा फॉर्म किया, इस सेल ने दूसरा, इस सेल ने तीसरा और इस सेल ने चार चौथा। तो ये जब हम चारों सेल्स आइसोलेट कर देते हैं या फिर सेपरेट कर देते हैं तो उन चारों सेल्स ने चार अलग-अलग लार्वा बनाए। लेकिन अगर उन, आ, अगर हमने इन चारों सेल्स को अलग-अलग कर दिया तो वो चारों सेल्स अलग-अलग चार लार्वा बनाते हैं। लेकिन अगर इन चारों सेल्स को एक साथ रख दिया, इन चारों सेल्स को एक साथ रख दिया जैसे कि यूजुअली एम्ब्रियो में होता है, तब भी वो एक कंप्लीट लार्वा फॉर्म करता है, तब भी वो एक कंप्लीट लार्वा फॉर्म करते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के बाद उन्होंने कुछ कंक्लूजन निकाले इस एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के बाद। अब उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाले वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सो बेसिकली फर्स्ट कंक्लूजन उन्होंने जो निकाला था, फर्स्ट कंक्लूजन वो ये था कि जो सेल्स होते हैं, जैसे कि फोर सेल एम्ब्रियो में जो सेल्स होते हैं, उनकी जो पोटेंसी होती है, उनकी जो पोटेंसी होती है वो ग्रेटर देन होती है उनके फेट को लेके। उनकी जो पोटेंसी होती है वो ग्रेटर देन होती है उनके फेट को लेके। ये ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार सी एस आर नेट में पूछा गया है इस पॉइंट के रिलेटेड क्वेश्चन। तो ये एक, एक बात ध्यान में रखना कि कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के जो सेल्स होते हैं उनकी जो पोटेंसी होती है वो ग्रेटर देन होती है किससे, फेट से।
फेट से ग्रेटर देन होती है उनकी पोटेंसी। ये बात ध्यान में रखना। सेकेंड कंक्लूजन जो Driesch ने डिराइव किया था या फिर कंक्लूड किया था वो ये था कि जो फेट होता है, सेल का जो फेट होता है वो कौन डिसाइड करता है, तो बेसिकली जिस पोजीशन में एम्ब्रियो की जिस पोजीशन में वो सेल प्रेजेंट होती है वो पोजीशन या फिर वो रीजन एम्ब्रियो का डिसाइड करता है कि वो सेल आगे जाके क्या बनने वाली है, कि वो सेल आगे जाके किस सेल फेट में स्पेसिफाई होगी या किस सेल फेट में रेस्ट्रिक्ट हो जाएगी, ये कौन डिसाइड करता है, तो बेसिकली ये डिसाइड करता है पोजीशन, कि किस पोजीशन में वो सेल प्रेजेंट है, एम्ब्रियो के किस पोजीशन में वो सेल प्रेजेंट है या फिर किस रीजन में वो सेल प्रेजेंट है, ये डिसाइड करता है उस सेल का सेल फेट, ये सेल फेट डिसाइड करता है। अब तीसरा कंक्लूजन जो Driesch ने बताया था, कंक्लूड किया था, वो था harmoniously equipotential system. Conditional specification कैसी सिस्टम दिखाती है, वो दिखाती है हारमोनियसली, हारमोनियस इक्विपोटेंशियल, इक्विपोटेंशियल सिस्टम। अब ये हारमोनियस इक्विपोटेंशियल सिस्टम मतलब क्या, तो बेसिकली हमने जैसे देखा कि अगर हमने चारों सेल्स को सेपरेट भी कर दिया तो हमें चार अलग-अलग लार्वा मिलते हैं, लेकिन अगर वो चारों सेल इंटैक्ट रहे एम्ब्रियो में, अगर हमने सेपरेट नहीं किए और वो चारों सेल्स एम्ब्रियो में इंटैक्ट रहेंगे तो वो चारों सेल्स, जैसे आप इस एक्सपेरिमेंट में देख सकते हो, अगर ये चारों सेल इंटैक्ट रहे एम्ब्रियो में, अगर हमने उन्हें सेपरेट नहीं किया तो ये चारों सेल क्या चार अलग-अलग लार्वा बनाते हैं? नहीं, ये कंप्लीट नॉर्म-, नॉर्मल लार्वा बनाते हैं। क्यों? क्योंकि जो, अ, इंटरैक्शन बिटवीन सेल्स होता है, सेल्स के बीच में जो इंटरैक्शन होता है या फिर जिस रीजन में वो सेल प्रेजेंट है या फिर मॉर्फोजेनिक ग्रेडियंट्स, ये तीन अलग-अलग रीजन है, रीजन्स होते हैं। ये क्या करते हैं, जो एक सेल होती है उसे एक सेल फेट को लेकर रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं या फिर एक सेल फेट को लेकर स्पेसिफाई कर देते हैं। तो इसलिए जब ये चारों सेल्स इंटैक्ट रहते हैं किसी एक एम्ब्रियो में, तब वो एक कंप्लीट लार्वा बनाते हैं, वो एक साथ काम करते हैं, वो चारों सेल एक साथ काम करते हैं, अब, आ, दूसरों, आ, एक साथ काम करते हैं और अपना अपना फेट स्पेसिफाई कर लेते हैं, डिटरमाइन कर लेते हैं, कमिटेड हो जाते हैं अपने फेट को लेके और वो एक कंप्लीट लार्वा बनाते हैं। इसीलिए Driesch ने ये, अ, Conditional Specification को बताया कि Conditional Specification में हारमोनियसली इक्विपोटेंशियल सिस्टम होते हैं। क्यों? क्योंकि जो सेल्स होते हैं वो एक साथ आते हैं, एक साथ काम करते हैं और एक कंप्लीट लार्वा बनाते हैं। सो, ये तीन कंक्लूजन्स थे जो Driesch ने कंक्लूड किए थे Conditional Specification के रिलेटेड। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Driesch ने क्या एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे और क्या उस पर से कंक्लूजन्स निकाले थे।
Regarding Driesch Experiment. तो आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डिफरेंस बिटवीन रॉक्स और Driesch Experiment. अब हमें जैसे पता है कि रॉक्स जो था उन्होंने बताया था रिगार्डिंग ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन के बारे में बताया था, और Driesch जो थे उन्होंने कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के बारे में बताया है। तो बेसिकली उन दोनों के एक्सपेरिमेंट्स में डिफरेंसेस क्या थे वो हम आने वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। So thank you.